छोटे थे, ठीक दस साल पहले जब हम लोकसभा में एंटर करते थे तो सब कहते थे सा, सांसद जी की बेटी हैं और ठीक दस साल बाद हम आए हैं तो कह रहे हैं सांसद जी के पिताजी हैं। हम बीजेपी वालों की तरह ये नहीं कहेंगे कि हम पेरिस, क्योटो, न्यूयॉर्क बना देंगे।
आपकी उम्र 25 साल है।
जी twenty five year five month.
अब तो पूरी जनता की जिम्मेदारी आपके ऊपर है। घर वाले शादी वादी के लिए बोलते हैं?
जी ये तो पिताजी का फैसला है।
तो कौन आपका फेवरेट एक्टर है और एक्ट्रेस कौन है?
जी एक्टर में शाहरुख खान है और एज ए फीमेल में अभी इतना ध्यान नहीं है। बेसिकली हम शाहरुख खान के ओल्ड ज़्यादा पुरानी पिक्चर हम नए पिक्चर नहीं देखते हैं। मोस्टली हम पुरानी पिक्चर देखते हैं नाइन्टीज़ एटीज़ के टू थाउजेंड वन से टू थाउजेंड टेन जितनी पिक्चर हम वो देखते हैं। वो नई पिक्चर हम नहीं देखते, हमें पसंद नहीं है नई पिक्चरें जो आती हैं। शायद भाजपा वालों को लगा था हम चुनाव जीत चुके हैं, उन्होंने अनऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया था, लेकिन शायद उनको ये नहीं पता कि जनता को जो आपने दस साल आपने उनको धर्म के आगे पीछे घुमाया, उनको पता है कि अगर धर्म और जात के नाम पे वोट करेंगे तो आपको ना ही का रोटी कपड़ा मकान नहीं मिलेगा, लेकिन आप विकास के नाम पे, नौकरी के नाम पे वोट देंगे, रोटी कपड़ा मकान मिलेगा।
नमस्कार, इस वक्त हमारे साथ machhalishahr से चुनाव जीतकर दिल्ली पहुँची, संसद पहुँची हमारे साथ प्रिया सरोज हैं। बहुत चर्चित चेहरा रही आप, आपका बहुत स्वागत है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
संसद में आज आपका दूसरा दिन रहा, संविधान लेकर आपने शपथ लिया, कैसा लगा संसद का माहौल आपको?
जी माहौल बहुत अच्छा था और आज बहुत प्राउड फील हो रहा है, हमारे घर में सभी को प्राउड फील हो रहा है और जो जो ये मोमेंट है, ये जो आज हम इस पल को जी रहे हैं, इसका श्रेय मेरी जनता को जाता है, machhalishahr की जनता को जाता है, इसका श्रेय मेरे पिताजी को जाता है और इसका श्रेय आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को जाता है। और हमें लगता है जब हम छोटे थे, ठीक दस साल पहले जब हम लोकसभा में एंटर करते थे तो सब कहते थे सा, सांसद जी की बेटी हैं और ठीक दस साल बाद हम आए हैं तो कह रहे हैं सांसद जी के पिताजी हैं। और ये जो डिफरेंस आया है, आई थिंक ये जनता की वजह से आया है और जनता ने जो भरोसा दिखाया है, प्रेम दिखाया है हमारे ऊपर।
तो अब क्या प्लान है machhalishahr को लेकर आपका?
जी देखिए, हम बीजेपी वालों की तरह ये नहीं कहेंगे कि हम पेरिस, क्योटो, न्यूयॉर्क बना देंगे, लेकिन हम इतना ज़रूर चाहेंगे कि हर गांव में अच्छा हॉस्पिटल हो, अच्छा स्कूल हो, अच्छा रोड हो, इलेक्ट्रिसिटी और पानी हो। अगर हमने इस पर काम कर लिया तो हमारा मकसद पूरा हो जाएगा।
आपकी उम्र 25 साल है।
जी twenty five year five month.
बताइए, 25 साल की एकदम युवा महिला सांसद है हमारे साथ, तो युवाओं को राजनीति में आना चाहिए?
जी देखिए, जितना वैसे मैं बचपन से दिल्ली में रही हूँ, एजुकेशन में दिल्ली में पूरा हुआ है, लेकिन जब हम बात करते हैं, डिबेट करते हैं, सब कहते हैं पॉलिटिक्स से दूर रहना चाहिए।
लेकिन मुझे लगता है इंस्टाग्राम फेसबुक से सिर्फ स्टोरी डालने से सिस्टम चेंज नहीं होता है, सिस्टम में आना पड़ता है। तो जो चाहते हैं सिस्टम चेंज करना, पॉलिटिक्स चेंज करना, जो कहते हैं राजनीति बहुत ख़राब चीज़ है, मुझे लगता है जब तक आप सिस्टम में नहीं आएंगे तब तक सिस्टम चेंज नहीं कर सकते हैं। तो हर एक युवा पढ़े लिखे लोग को आना चाहिए। इनफैक्ट मुझे लगता है हर युवा को पढ़ आना चाहिए। और जो लोग बोलते हैं बहुत डर्टी पॉलिटिक्स से नहीं आना चाहिए, झंझट में नहीं पड़ना चाहिए, मुझे लगता है ये गलत है। आप अगर आप पढ़े लिखे हो तो आपको आना चाहिए और आपको जितना आप आएंगे उतना आपको ज़्यादा राजनीति छोड़ने का मन नहीं करेगा।
अच्छा, इंस्टाग्राम से हमें याद आया कि इंस्टाग्राम पे आप खूब आपके रील्स वायरल होते थे, आप रील्स बनाती थी, इंस्टाग्राम की कहिए तो स्टार भी थी, अब आप राजनीति के स्टार बन गई हैं। तो जो इंस्टाग्राम पे जो आपके फॉलोअर्स हैं, जो फैंस हैं, उन्हें मतलब आपके रील्स वील्स देखने को मिलते रहेंगे ना बीच बीच में कि छोड़ देंगे आप?
जी, आई थिंक आप ही लोगों ने डाला था वो रील मेरा, वो मेरा तो पर्सनल लाइफ है और मुझे कोई इशू नहीं है कोई भी रील डाले। और हमारा अकाउंट तो पीआर टीम चलाती है और मुझे लगता है सबकी पर्सनल लाइफ है और सबको अपने पर्सनल लाइफ में इंजॉय करना चाहिए। राजनीति में आके इसका मतलब ही नहीं कि आप अपनी ज़िंदगी जीना छोड़ देंगे।
मतलब हमें रील्स देखने को मिलती रहेंगी।
जी, अब तो हम क्षेत्र में तो आपको क्षेत्र की रील्स मिलेंगी अब।
अब तो पूरी जनता की जिम्मेदारी आपके ऊपर है। घर वाले शादी वादी के लिए बोलते हैं?
जी, ये तो पिताजी का फैसला है और जनता का जो प्रेम और स्नेह मिला है और जो हमको आशीर्वाद मिला है, हम यही पूरे समय कहते आए हैं कि आपने नेता को नहीं चुना है, आपने बिटिया और बहन को चुना है और ये बिटिया और बहन आपके मान सम्मान को हमेशा बढ़ाने और बचाने का काम करूँगी। और मेरे पर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी और एक पॉलिटिकल प्रेशर भी है कि आप पॉलिटिकल बैकग्राउंड तो आपको एक्सपेक्टेशन लोगों की हाई होती है कि ऑब्वियसली अच्छा बोलेंगे, अच्छा करेंगी, तो हमारे पर वो भी प्रेशर है जो एक, एक लेगेसी फॉरवर्ड करने वाला है। ऑल्दो कभी फादर ने मुझे प्रेशराइज़ नहीं किया है कि आप राजनीति में आइए, आपको राजनीति में आना ही पड़ेगा, वो तो सर्कमस्टांसेस ऐसे थे कि जो हमें आना पड़ा।
प्रिया, कई बेटियां हैं, कई महिलाएं हैं जो अपने घर में दब के रह जाती हैं, उनके पिताजी कहिए या पति कहिए, तो वो उन्हें मतलब बाहर आने नहीं देते, राजनीति में नहीं आने देते, तो उनके लिए एक आप आदर्श बन के आई हैं, उनके लिए आप क्या सलाह देना चाहेंगे?
जी देखिए, एज अ वुमन हमें लगता है, जैसे हम अपने machhalishahr लोकसभा में जब घूम रहे थे, मोस्टली महिलाएं जो हैं वो मेल पे डिपेंडेंट रहती हैं, चाहे वोट कब हम पूछते हैं आप वोट किसको देंगे, तो उनका ये रहता है कि जो मेल पर्सन वो बताएंगे। हमें लगता है हर एक महिलाओं को आगे निकल के अपनी बात रखनी चाहिए, अपने विचारों को रखना चाहिए, अपने हक की लड़ाई खुद लड़ना चाहिए। अगर एज अ लॉयर मैं हूँ तो मेरा जो एक सोच है, विचार है कि मैं जब भी यहाँ से फ्री हूँ लोकसभा से, मैं एक सभा रखूँ सिर्फ महिलाओं के लिए कि आपका जो जीवन है सिर्फ घर तक सीमित नहीं है, इसके बाहर भी है। इसको, इसके लिए मैं अवेयरनेस फैलाना चाहूँगी कि चाहे आप लॉ एंड ऑर्डर की बात कर लीजिए कि आपके साथ कुछ गलत हो गया, चाहे असॉल्ट हो गया, चाहे हैरेसमेंट, चाहे कुछ भी हो जाए, तो आपको पता होना चाहिए कि एफ आई आर दर्ज कैसे होता है, इन्वेस्टिगेशन कैसे होता है, इंक्वायरी कैसे होता है, ट्रायल कैसे होता है, ताकि आपको किसी को देखना ना पड़े, आप हेल्पलेस फील ना हो। तो मुझे लगता है एज अ वुमेन मैं अपने machhalishahr लोकसभा की जो महिलाएँ, जो लड़कियाँ, उनको बताना चाहूँगी कि आप अपना हक की लड़ाई कैसे लड़ सकती हैं खुद से।
प्रिया, आप राजनीति में आ गई हैं, अगर राजनीति की बात करें तो अभी आप काफ़ी युवा हैं, लेकिन मैं आप आपसे ये जानना चाहता हूँ कि कौन सा राजनेता आपको पसंद है? होता है ना कि अरे ये मेरे फेवरेट लीडर हैं, आदर्श हैं, किसे आप मानती हैं?
जी, हमारे फादर हैं और आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी हैं।
और हम, हमारे लिए संविधान ही हमारा गीता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को बहुत मानते हैं, हम उनकी उनकी पूजा करते हैं। हमें लगता है कि उनकी वजह से आज हम यहाँ खड़े हैं, क्योंकि अगर वो नहीं होते तो जो माइनॉरिटी की जो हालत थी, जिस देश में जो जो बैकवर्ड थे, आप जानते हैं उनके साथ क्या अत्याचार हुआ करता था। आज जो इस देश में जो संविधान है उनकी वजह से है। तो हम तीन लोग को मानते हैं, पिताजी, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को। हम इन तीन लोग को फॉलो करते हैं।
प्रिया, राजनीति से हट के थोड़ी बातचीत करते हैं। इंस्टाग्राम पे हम आपके रील्स देखते हैं। अगर हम बात करें फिल्मों की तो कौन आपका फेवरेट एक्टर है और एक्ट्रेस कौन है?
जी हाँ, एक्टर में शाहरुख खान है और एज अ फीमेल में हमें इतना ध्यान नहीं है।
फिल्में देखती हैं आप?
देखते हैं पर ज़्यादा नहीं, हम इतना ज़्यादा नहीं देखते हैं।
कोई ऐसी फिल्म जो आपको याद हो कि हाँ?
बेसिकली हम शाहरुख खान के ओल्ड ज़्यादा पुरानी पिक्चर हम नए पिक्चर नहीं देखते हैं। मोस्टली हम पुरानी पिक्चर देखते हैं, नाइन्टीज़ एटीज़ के, टू थाउजेंड वन से टू थाउजेंड तक जितनी पिक्चर हम वो देखते हैं। वो नई पिक्चर हम नहीं देखते, हमें पसंद नहीं है नई पिक्चरें जो आती हैं, नई मूवीज़ नहीं पसंद है।
भारत की जो जनता है वो जानना चाहेंगी युवा सांसद, महिला सांसद जो है हमारी प्रिया सरोज के बारे में, आपकी पढ़ाई लिखाई कहाँ से हुई प्रिया?
आ, हमारा twelfth class air force golden jubilee institute Subroto park से हुआ है। दिल्ली यूनिवर्सिटी से हमने सोशोलॉजी पॉल साइंस किया है। Then M I T Noida से लॉ किया है। देन उसके बाद हमने सुप्रीम कोर्ट में इनरोलमेंट कराया था एज अ लॉयर।
आपने पढ़ते समय कभी सोचा था कि मैं राजनीति में आऊँगी या फिर कभी विचार था मन में था?
जी देखिए, मेरे ऊपर बहुत लोग बोलते थे कि परिवारवाद है, आप क्यों आई हैं, 25 साल की तो हैं। हम उन सबको जवाब देना चाहेंगे कि जब हम छोटे थे, इतने छोटे, हमारे फादर तीन बार एमपी रह चुकी, इतने छोटे थे, तो हम जब दिल्ली से बनारस जाया करते थे ट्रेन में, वो हमें समय पिताजी से बात करने के समय मिलता था, सबसे ज़्यादा टाइम में वही मिलता था ट्रेन में ही। तो वो हमें बताते थे कि कैसे हमारे जो दादा थे वो किसान थे, वो किसान खेती करते थे। हमारे पास ना कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड था, ना कोई फाइनेंशियल बैकग्राउंड था। उस समय मतलब हमें पिताजी को मुंबई से ट्रैवल करने के लिए भी इतने पैसे नहीं थे। उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया, छोटी मोटी नौकरी की है, नमक रोटी खा के ज़िंदगी गुजारा है। तो हमें लग, और 99 में जो पहला चुनाव लड़े थे तो उस समय लोगों से चंदा लेके चुनाव लड़ा था और राजदूत से पूरा चुनाव प्रचार किया था। और मुझे लगता है एक लोअर कास्ट से, एक मिनॉरिटी से आप रह के आपने डिस्क्रिमिनेशन फेस किया, अब यहाँ इस इस स्टेज पर खड़े हैं पिताजी, हमारे पास तो बहुत कुछ है, तो हम क्यों नहीं समाज सेवा कर सकते हैं। तो हमने बचपन में खुद से प्रॉमिस किया था कि हम बड़े होंगे, अगर जनता में मौका देगी तो हम समाज सेवा करेंगे, और ये हमारा सपना हमारी जनता ने पूरा किया है।
तो जनता ने आपका सपना पूरा कर दिया, आपको सांसद बना के भेज दिया। machhalishahr के लिए तीन काम जो आप करना चाहेंगी।
जी देखिए, हमारा पिंडरा में काशी द्वार है, जहाँ पे हमारे किसान भाई लोग धरना दे रहे हैं, उनकी बात रखना है मेरा प्रथम, मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी यही है। क्योंकि जब हम वहाँ उनसे मिलने गए थे तो हमारे ऊपर, हमारी लाइफ का पहला केस दर्ज हमारे ऊपर किया किया गया था चुनाव के समय। और वहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्कूल्स, हॉस्पिटल्स हैं जहाँ पे बेसिक चीज़ें नहीं हैं, जैसे बेड नहीं है, दवाई की कमी है, डॉक्टर नहीं है, स्कूल्स में टीचर्स नहीं है, अच्छी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन नहीं है, कहीं रेलवे ट्रैक पर फुट ओवर ब्रिज की नीड है, क्योंकि वहाँ पे चार चार तीन तीन घंटे लोग जो हैं खड़े होते हैं, वो फाटक बंद रहता है, जिससे व्यापारियों को दिक्कत होती है। तो इन मुद्दों को हम लेके जाएंगे बस।
सदन में। और सबसे बड़ी बात है, जो मुद्दा पहले था, चाहे वो एमएसपी कानून का मुद्दा हो, चाहे वो गरीबी का मुद्दा हो, चाहे महिला और रिजर्वेशन के मुद्दा हो, चाहे अपने अभी जो दो करोड़ नौकरी का उन्होंने वादा किया, अभी नौकरी किसी को नहीं मिल रहा, पेपर लीक का मुद्दा हो, नीट का मुद्दा हो, ये सारे मुद्दा हम रखेंगे क्योंकि विपक्ष बहुत मजबूत है। तो हमारे कर्तव्य हमारा हमारी ड्यूटी बनता है कि हम मुद्दा को जो, जो हमारे मुद्दे हैं उनको मजबूती से रखें।
आज आप सदन में आपने हाथ में संविधान लेकर शपथ लिया, क्या आपको लगता है कि वर्तमान सरकार में संविधान को सच में खतरा है?
सच में नहीं, आपने शायद वो लीडर्स की स्पीच नहीं देखी शायद आपने, इसमें उनके लीडर कह रहे थे कि 400 पार हो गए, संविधान बदल देंगे। खैर 400 पार तो नहीं हो पाया है। और एक बहुत अच्छा मैसेज गया है इस चुनाव में कि संविधान रहेगा तो देश सुरक्षित रहेगा, संविधान रहेगा तो हर धर्म जात के लोग सुरक्षित रहेंगे और सभी लोग को एक सम्मान देखा जाएगा। सब राइट टू इक्वालिटी जो है वो संविधान में लिखा गया। लेकिन जो बीजेपी सरकार है, मुझे लगता है उनको संविधान इसलिए नहीं पसंद है क्योंकि उसमें सभी धर्म जात को एक साथ लेके चलते हैं, इसलिए उनको संविधान नहीं पसंद है।
राम मंदिर का मुद्दा भी नहीं चला, आप लोगों ने अयोध्या की सीट पर भी, फैजाबाद वाली सीट भी अपने पास रखी।
ये इनकम्प्लीट जो टेंपल का इनॉग्रेशन किया था, शायद भाजपा वालों को लगा था हम चुनाव जीत चुके हैं, उन्होंने अनऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया था। लेकिन शायद उनको ये नहीं पता कि जनता को जो आपने 10 साल आपने उनको धर्म के आगे पीछे घुमाया, उनको पता है कि अगर धर्म और जात के नाम पे वोट करेंगे तो आपको ना ही का रोटी कपड़ा मकान नहीं मिलेगा, लेकिन आप विकास के नाम पे, नौकरी के नाम पे वोट देंगे, रोटी कपड़ा मकान मिलेगा। और रही बात, मुझे लगता है जो उनके नेता कह रहे हैं हारने के बाद कि वहाँ की जनता ने ठीक नहीं किया, वहाँ नहीं जाएंगे, वहाँ पानी नहीं पियेंगे, तो मुझे लगता है कि इसका मतलब खुद ही स्पष्ट हो गया है कि उन्होंने राम मंदिर वोट के लिए बनाया था, इसीलिए वो कह रहे हैं। अगर उन्होंने अगर उन्होंने स्नेह से बनाया था, अगर उन्होंने अपने मन से बनाया था, तो मुझे लगता है वो ऐसा नहीं कहते।
प्रिया, एक बार फिर से आपको जीत की बहुत बहुत बधाई। तो प्रिया सरोज हमारे साथ ही तमाम मुद्दों पर बातचीत हुई कि वो अपने शहर के लिए क्या करेंगी और सबसे बड़ी बात, इंस्टाग्राम पर भी रील्स आपको देखते रहने को मिलते रहेंगे। बहुत बधाई और बहुत बहुत थैंक यू बातचीत के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और आप देखते रहिए ABPLIVE.